बिस्मिल्ला रह्मान रहीम अस्सलामुलेकुम मैं हूँ असद और आप देख रहे हैं असद Electrical आज हम बात करेंगे CDVR के उपर यानि Caterpillar Digital Voltage Regulator लास्ट वीडियो में हमने DVR पर बात की थी वह भी Caterpillar की था लेकिन जैसा के हम बता चुके हैं डिफरेंस वाली वीडियो में के उसको खाली DVR यानि Digital Voltage Regulator कहते हैं और इसको Caterpillar Digital Voltage Regulator सबसे पहले हम इसके Connection पर बात कर लेते हैं जब आप AVR को Front Side से देखेंगे तो आपको तीन Connectors नजाएंगे उसमें चौथा J4 Connector है जो के Software के लिए यहां पर Cable लगती है और दुसरी साइड उसकी हमारे Computer या Laptop में चली जाती है तो Programming पे तो भी हम आते हैं पहले हम इसके Physically Connections पर बात करते हैं इसके जो Connections है वह इस तरह नहीं है कि वायर आकर यहां पर लग जाएंगे और आप उसको स्कूर्ड्राइवर वगईर से टाइट करेंगे बल्के वह पहले से आपको Connector में उसको जए वो Connect करना पड़ेगा वो Connector बाकाइदा इसके लिए Specific होते हैं तो यह 6-pin का Connector होगा यहां पर 12-pin का और यहां पर 9-pin का तो इसको जो इन्होंने नाम दिया है P6, P12, P9 तो आप देख सकते हैं इसमें जो है वो इसी हिसाब से यहां पर Connector के Numbers है इसमें जो एक चीज़ का धियान रखना होता है क है राइट टू लेफ्ट है नमबर मसलन 123456 इसी तरह इसके 12 होंगे इसी तरह इसके 9 होंगे तो यह लेफ्ट टू राइट नहीं है बलके राइट टू लेफ्ट है और जब यह मतलब आप किसी CDVR के उपर काम करने जाने तो वहां पर यह अल्रेडी सब कुछ जो डिजाइन करने जाने तो सीधा सीधा आप कनेक्टर निकालेंगे तीनों नया CDVR लाइंगे और कनेक्टर वापस लगा देंगे तो वाइरिंग में को इतना बड़ा काम नहीं करना पड़ेगा अलबता इसकी प्रोग्रामिंग वगएरा में ज्यादा जो हो चेंजिंग वगएरा करनी परतीं तो सबसे पहले हमीस kau selection पर बात करेंगे तो P6 का चशू करें । ऊसमें एक से लेकर चबड़ा कर च्छह तक उसमें जो वाइरिंग वह किस ताना आ रही है एक दो तीन हमारे पी एमजी में जाए चार और पांच जो हमारे एक्साइटर फील्ड के हैं चार नेगेटिव और पांच जो पॉजिटिव होता है छे नंबर जो वो गिराउंड अब हम बात करते हैं पी नाइन की पी नाइन के जो तीन है शुरू के वो केन बस के लिए हैं केन बस यानि कम्यूनिकेशन के लिए उसके जात इसमें लगाओ इसमें पोटेंशो मीटर यूज नी के आता है इसे वियर के साथ तो यह जो टोगल स्विच की तरह काम करता है काम इसका वही है कि वोल्टेज को आप और डाउन करवाना तो इसमें यह तीनो तार जा रहे हमारे चार पांच छे बिल तर्तीब यह पी नाइन जैसा कि हमने बताया कि यहां से शुरू हो रहा है वन टू थरी फोर फाफ सिक्स सेविन एट नाइन टैन एलेवन ट्वेल स्थना उसके बार त्री जो है वो मतलब अकसर इसमें खाली चूटेव थे तो नॉट इन यूज भी होते हैं कुछ ऑप्शनल भी होते हैं चार और यहां पर खाली है साथ जो है वो साथ और आट इसकी सप्लाई है यानि जिससे इसको उपरेट होना है तो जो कनेक्शन हम बता रहे हैं वो तो लाजमी है जो हमें करने हैं यानि के सप्लाई के बगए यह कामी नहीं करेगा तो इसको 24 वोल्ट DC चाहिए साथ पर आज वोल्ट के जो कि हरी व्यर में होते हैं जो कि हमारे पीटी से आरहे है या जो भी इसकी रेटिड वैलिए महां से आते हैं और चाहिए यह याण से लेले नोंगे बाकी जर्चोड़ देने हूंगे उसमें भी लेकिन अगर और सीडियार को सीडियार से रिप्लेस करें त यह जो आप देख रहे हैं रेट कलर का यह इसका जो इंडिकेशन लैंप लगावा होता है जब भी आप अपने जरेटर का जो बैटरी की स्वीच होता है जब आप उसको आउन करेंगे तो इसको पावर मिलती है तो यह एकनॉलिज के लिए थोड़ी देर के लिए ओन होगा उ इसको पावर मिल गई है और इसने अपना काम शुरू कर दिया उसके बाद जब इसमें कोई फॉल्ट आएगा तो उस सूरत में इसकी लाइट जो ओन होगी तो फॉल्ट आएगा तो आपको यहां पर कुछ भी नहीं पता चलेगा उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा इसके साथ करनेक करना पड़ेगा अब हम आते हैं इसके सॉफ्ट वेयर के उपर अब हम बात करें इसकी प्रोग्रामी यानि सॉफ्ट वेयर के उपर जो सबसे पहले आपको यह जहन में रखने हैं कि इस तरह एटी का सॉफ्ट वेयर हमारे पास होना ज़रूरी है किसी भी एलेक्रोनिक इंजन पर कनेक्ट करने के लिए एस टी या जो भी सॉफ्ट वाले इंजन होते हैं हमारे एलेक्रोनिक टाइप उसी तरह सीडी वीयर पर कनेक्ट करने से पहले आपके पास इसका सॉफ्ट वेयर होना ज़रूरी है जिसको हम कहते हैं सीडी वीयर पीसी तरह नहीं होती बलके एक नॉर्मल के भील होती है उसके दोनों साइट की जो कनेक्टर्स हैं वह हमें देखने होते हैं तो एक हमारा CD VR पर लग जाएगा दूसरा हमारा लैप्टोप पर लग जाएगा इस तरह यह कम्यूनिकेट करेगा हमारे CD VR के साथ अच्छा CD VR का software है जब वह कनेक्ट करते हैं तो वहां पर पासवर्ड मांगता है जो लोग इस पर काम करते हैं उनको तो पता है जो इसके हवाले से ट्रेनिंग ले रहे हैं या सीखना चाहरे हैं उनके लिए बात बता रहा हूं कि उसका जो पासवर्ड वह कॉमन होता है स्मॉल लेटर क्या motivated करने का उपशन तो बाद में चेन्ज कर ले अपने एसाब से लेकिन जो अभी तक हमने देखा है वह यह है कि इसका password cat होता है CAT cat उसके बाद वो हमारे cdvr के साथ connect हो जाता है तो जब यह connect होता है तो महाँ पर पांच चीज़े आती है हमारे इसका एक ही पेज होता है एक पेज पर ही जो है वो पांच options होते हैं हमाँ पास configuration setting gain protection और metering configuration में इसकी सारी जरूरी configuration है जिसतारे ECM में होती है सैटिंग में जो हैं इसकी कुछ set points वागेरा होते हैं जो के फ़ोड़ा डिटेल से बात करने की ज़रूरत है उस पर फिर कभी आगे चल के बात करेंगे protection में इसकी सारी वोल्टेज आ रहे हैं उसकी output पर कितना उस पर लोड है कितना पावर फेक्टर चल ला है यह करंट जो पैरामीटर जो सारे metering में आते हैं हमाई laptop पर चुक्के cdvr पर तो हम कुछ भी नहीं देख सकते हैं या तो हम generator के पैनल पर मॉनिटर करते हैं पैरामीटर या ईटी मे करते हैं तो इटी में जब इंजन साइट के होते हैं सिर्फ तो cdvr के जितने पैरामीटर हैं हमाई laptop पर हम caterpillar के cdvr PC software के तुरू देख सकते हैं metering में तो यह इसकी configuration वगएरा यहां से होती हैं अब हम इसकी protection से बात करते हैं कि इसमें कौन कौन सी protection DV होती है आखिर में हम बात करेंगे इसकी protection के उपर तो जो protection हमें इसकी manual में मिली हैं अचा सबसे पहले ही समझ देंगे इसकी अगर आपको specifications वगएरा देखने हो इसके features क्या क्या हैं तो इसकी जो manual है वो PDF में available है Google पे आप सर्च कर सकते हैं caterpillar cdvr लिखकर या cat tvr या cdvr लिखकर इस तरह आपको मिल जागा तो आप इसकी manual को PDF में डाउनलोड करके इसके connections वगएरा भी देख सकते हैं इसके बारे में मजीद details दे सकते हैं इसके क्या-क्या features हैं क्या-क्या options हैं और सारी details आपको मिल जाएगी वहीं से हमने इसकी जो protection है वो ली है इसमें over voltage की protection है under voltage की protection है loss of excitation loss of sensing यानि loss of sensing इसको जो sensing voltage है वो नहीं मिल रहे है उस वक्त जो है इसमें fault आएगा और loss of excitation यानि sensing volt इसको मिल रहे हैं मगर excitation नहीं मिल जा पार ही आगे ओवर excitation यानिके excitation के जो voltage है वो ओवर कह सकते हैं उसको या इसकी जो output है excitation की उसमें कोई भी problem हो over excitation का field current का over हो जाना सब्सक्राइब के ओवर excitation और field over current यह दोनों अलग-अलग दिया वह तो में भी के over excitation जो वो voltage हो और field over current जो वो excitation का current हो डायोट फॉल्ड मॉनिटर यानि कि जब डायोट का फॉल्ट होगा उस वक्ट भी यह जो इसको protect करवाएगा internal memory failure या internal watchdog failure की सूरत में भी यह protect करेगा तो यह सारी इसमें protections है इसके अलावा आपको detail इसकी सारी जो इसकी manual में मिल जाएंगी तो description में उसका link दे देते हैं वह से जाकर आप उसको PDF में download कर सकते हैं तो CD VR के वाले से कोई भी आपका question आप comment में पूछ सकते हैं description में आपको लिंक मिल जाएगा महाँ पर जाकर आप जो इसकी manual को PDF में download करके बाकी detail इसकी देख सकते हैं CD VR जो है बहुत ही reliable टाइप का AVRS में बहुत कम fault आते हैं और अगर fault आएगा तो फिर आपको इसका software और लेप टॉप वगएरा सारी चीज़ा आपके पास होनी चाहिए या आम AVR की तरह नहीं है कि इस पर आप जाकर मीटर के जरीए मल्टी मीटर से कोई फाल डाइगनोस कर सकें तो इसके लिए आपके पास software और वगएरा का होना जरूरी है उमीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी कोई भी आपका कुछ से नहीं आप कमेंट में पूछ सकते है इंशालला नेक्स वीडियो में नए टॉपिक के साथ आएंगे जब तक के लिजाज़त दीजिए अल्लाहाफिस